जब से Allahabad High Court ने ये संक्षिप्त रिक्ति निकाली है, तब से काफ़ी सारे लोगों के मन में काफ़ी सारे डाउट्स भी हैं। अभी तो Exam Date वगैरह अभी कोई आई नहीं है इसकी। syllabus और डिटेल्ड नोटिफिकेशन अलग अलग पोस्ट का और जो भी क्वालिफिकेशन वगैरह चाहिए होगी उसके लिए तो आयोग ने लिखा है कि बाद में बताया जाएगा, लेकिन अभी तैयारी कैसे कर सकते हैं पीवाईक्यू वगैरह के हिसाब से और ऑथेंटिक सोर्सेज कौन-कौन से हैं, इसके बारे में आपको हम यहाँ पर बताने जा रहे हैं। चार दस से लेकर चौबीस दस तक जो है फॉर्म वगैरह भरे जा रहे हैं। आपने भी भर लिया होगा, जिन लोगों ने नहीं भरा फॉर्म वगैरह फिलअप करने शुरू कर लीजिए। अगर आप इंटेंट बना रहे हैं इसमें अपीयर होने का तो फॉर्म वगैरह भरने में लेट मत करिएगा, क्योंकि बार बार आयोग जो है आपको समय नहीं देगा। ये ग्रुप सी और स्टेनो की जो भर्ती काफ़ी जल्दी पूरी होने के लिए जानी जाती है। आपको पता है लास्ट टाइम एग्जाम जो हुआ था दिसंबर में हुआ था, कुछ लोगों को याद नहीं है, दिसंबर में एग्जाम हुआ था इसका 2022 में। 2022 में एग्जाम हुआ था इसका आ, कुछ शिफ्ट में, आ, मतलब पेपर्स वगैरह भी हमने साझा किए थे, कई सारे लोगों ने इसको देखा भी था। तो दिसंबर 2022 में 11 या 12 तारीख को लास्ट बार एग्जाम हुआ था और इसमें स्टेनो का अलग पेपर होता है, ग्रुप डी का अलग पेपर होता है और ग्रुप सी का अलग पेपर होता है। लेवल थोड़ा बहुत अंतर रहता है, ग्रुप डी और ग्रुप सी के लेवल में थोड़ा सा अंतर देखने को मिलता है और आ, जो पैटर्न होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है सभी में, 25 25 25 सवाल आते हैं। ये आपका स्टेनोग्राफर का पेपर है, ये हुआ था 11 दिसंबर 2022 को। ये ग्रुप सी की पोस्ट का पेपर है, ये आपका हुआ था इसी दौरान दिसंबर 2022 में ही, आ, दूसरी शिफ्ट में हुआ था। ये इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं और किस लेवल की आपको तैयारी करनी है, सब कुछ एक एक करके बात करेंगे। उससे पहले study for civil services team आपका ओपिनियन जानना चाहती है, क्या आप एचसी की इस vacancy के लिए जो पेपर्स होते हैं उसके लिए फ्री प्रैक्टिस के लिए क्विज हमारे यहाँ पर करना चाहेंगे? एस की डेली क्विज का जो चैनल है जिसमें काफ़ी सारे लोग जुड़े हुए हैं, क्या इस एग्जाम की फ्री प्रैक्टिस हम लोग शुरू करें? इसके लिए आपको सिर्फ हाँ हाँ या फिर यस लिखना है कमेंट सेक्शन में, और अगर आप नहीं चाहते तो उसके लिए नो लिखिएगा, क्योंकि हर क्वेश्चन मतलब कराने में जो है पैसे लगते हैं पर क्वेश्चन के हिसाब से हमारी टीम जो है उसको हम लोगों को देना पड़ता है। तो अगर इसकी डिमांड है तो बिल्कुल हम लोग इसको चालू करेंगे, अगर डिमांड नहीं तो नहीं करेंगे। अगर आप में से आ, कम से कम 2000 लोगों को भी लगता है, 2000 ज़्यादा नहीं, 2000 लोग भी अगर यहाँ पर कमेंट कर देंगे तो निश्चित तौर पर एक फ्री क्विज हम लोग शुरू करेंगे अपने फ्री वाले टेलीग्राम ग्रुप में। एच सी ग्रुप सी के वैकेंसीज के syllabus की तैयारी यानी प्रैक्टिस के लिए हम लोग फ्री क्विज टेलीग्राम में शुरू करेंगे। इस एग्जाम पैटर्न की आपको तैयारी करनी है। रही बात syllabus की, तो डिटेल्ड नोटिफिकेशन आने पर हम लोग देखेंगे, लेकिन हमें उम्मीद नहीं है कि syllabus डिटेल्ड वाला आएगा, क्योंकि पिछली बार भी जब पेपर हुआ था तो उसमें एक एक चैप्टर के नाम नहीं लिख करके आए थे, यानी डिटेल्ड syllabus नहीं आता है। स्टेट पीसीएस जैसा नहीं होता है कि एक एक शब्द उसमें स्पेसिफाई करेंगे कि जीके में क्या आएगा, हिंदी में क्या आएगा, अंग्रेजी में, गणित में, ऐसा लिख करके नहीं आता है। सिर्फ सब्जेक्ट के नाम लिख करके आते हैं। पच्चीस पच्चीस प्रश्न सभी से पूछे जाएंगे, कुल सौ प्रश्नों का उत्तर आपको करना पड़ेगा और सौ प्रश्नों में से आ, मतलब हर प्रश्न का या तो एक नंबर या दो नंबर जो भी रखा जाएगा, तो उसके हिसाब से फिर कट ऑफ फाइनली बनेगा, फिर टाइपिंग वगैरह आगे की प्रक्रिया होगी।
जैसा कि हमने बताया कि जैसे ही फॉर्म वगैरह की प्रक्रिया पूरी होगी, 40 से 45 दिवस के भीतर एग्जाम हो सकता है। इस बार भी हम मान के चल रहे हैं कि आपका एग्जाम अगर 2022 वाले पूरे हम लोग डेट वाले पैटर्न को फॉलो करें तो इस बार भी आपका एग्जाम जो है दिसंबर मिड में हो जाना चाहिए। इतने कम समय में इतनी तैयारी कैसे हो पाएगी? तो कुछ लोग कहेंगे कि फलां बुक आप पढ़ लीजिए, कुछ लोग बुक गाइड आ गए होंगे मार्केट में, आपके यूट्यूब ऐप में थंबनेल्स की झाड़ी लग गई होगी, ऐसे थंबनेल बनी होगी और उसमें बुक के नाम वगैरह लिखे रहेंगे या फिर बुक का कवर पेज ऐसे लिखा रहेगा और फिर उस पर लिखा रहेगा कि बस ये तीन बुक पढ़ लो और आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा, जबकि घंटा ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। तीन बुक पढ़ के आप चार सब्जेक्ट का प्रीलिम्स नहीं निकाल सकते हैं। ये सब फर्जी बातें अब पुरानी हो गई हैं। जिस हिसाब से एग्जाम पैटर्न बदल रहा है, आपको अपने स्टडी का ओरिएंटेशन बदलना पड़ेगा और ऐसे लोगों को फॉलो करना पड़ेगा जो पैटर्न और syllabus के हिसाब से बदलते ट्रेंड के हिसाब से तैयारी करा रहे हैं। Study for civil services institute उनमें से एक है। एग्जाम की डिमांड को देखते हुए तुरंत ही अपने अपना कोर्स शुरू कर दिया था, उसके बारे में भी जानकारी देंगे। कुछ चीज़ों से बचना चाहिए आपको, उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहली बात, जो आपको बुक की लिस्ट दे रहे हैं कि सात बुक पढ़ लो, तीन बुक पढ़ लो, उनसे दूर रहिए। चालीस पैंतालीस दिवस में इतना समय नहीं है कि आप इतनी सारी बुक कंप्लीट करें और उससे भी गारंटी नहीं है कि आप उसमें एक्सेल भी कर पाएंगे। कुछ सब्जेक्ट यहाँ पर प्रैक्टिस वाले हैं, जैसे गणित में टोटल प्रैक्टिस पर आपको रिलाई करना है, अंग्रेजी हो गया, हिंदी हो गया, इसमें कुछ चीज़ें याद करने वाली भी रहेंगी, कुछ चीज़ें समझने वाली। और जीके में आपको ऐसा material चाहिए जो आपको हाई यील्ड मार्क्स स्कोर करवा सके, यानी कि कम से कम नंबर ऑफ पेजेस में और कम से कम आ, कह सकते हैं नंबर ऑफ मिनट के लेक्चर्स आपको देखने चाहिए इस समय, जिससे 40-45 दिवस 50 दिवस जो बचेंगे एग्जाम के लिए उसमें आप पढ़ करके रिवाइज भी कर सकें और इन 25 में से अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस निकाल भी सकें। जीके का 1000 या 2000 पेजेस का study material पढ़ने का या फिर जीके के लिए 4-5 किताबें पढ़ने का कोई मतलब नहीं बनता है। फर्जी के लाइव क्लास के जाल से तो बिल्कुल आप दूर रहिए। जो आपको चार चार पाँच पाँच घंटे लाइव जो करा रहे हैं पूरी तरीके से टाइम वेस्ट है। टाइम वेस्ट दो तरीके से है। एक तो टाइम वेस्ट ये है कि एक सवाल एक घंटे में कराया जा रहा है। गणित का अगर कोई चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो विशेषज्ञ तो आपको जो है एक एक से सवा घंटे में दो तीन प्रश्न करा रहे हैं, वहीं पर भी कमेंट सेक्शन में कमेंटबाजी चल रही है, उनको अपनी रीच लेनी है आपको, लेकिन अपना समय फर्जी चीज़ों पर नहीं लगाना है। या तो आप सिंपली ये फॉर्म ही मत भरिए, अपना समय बचाइए और प्रोडक्टिव काम में लगाइए। लेकिन ये फर्जी लाइव क्लास देखने से कुछ होने वाला है नहीं। फर्जी लाइव क्लास हमेशा ही ध्वस्त होती हुई देखी गई पिछले चार पाँच वर्षों से। जब भी जिस दिन पेपर होता है उस दिन लोग फर्जी लाइव क्लास वालों को गरियाते हुए सेंटर के बाहर पाए जाते हैं, क्योंकि जो चीज़ें वो करा रहे हैं उसका syllabus से दूर दूर तक लेना देना कई बार नहीं होता है। अंग्रेजी की क्लास चल रही है, एरर डिटेक्शन ही चल रहा है दस दस घंटे से, जबकि पूरे दस घंटे में आपकी इंग्लिश कंप्लीट हो जानी चाहिए इस एग्जाम के लिए, ठीक है। तो एरर डिटेक्शन पढ़ाई जा रही है चार पाँच घंटे में और फिर आपको प्रोनाउन पढ़ाई जा रही है, फिर प्रीपोजिशन चार पाँच छः छः घंटे की क्लासेस चल रही हैं, इसको आप रिवाइज नहीं कर पाएंगे। तो फर्जी लाइव क्लासेस से दूर रहना है और यूट्यूब थंबनेल में जो आपको नंबर ऑफ बुक्स बता रहे हैं कि सिर्फ इतनी बुक लगा लो उससे हो जाएगा, उससे दूर रहना है।
अब बात ये कि ये नहीं करना वो नहीं करना तो कम समय में करके आ सकते हैं। कम समय में आप ये कर सकते हैं कि जो भी एजुकेटर्स आपको यूट्यूब में प्रोडक्टिव पढ़ा रहे हैं, जैसे स्टडी फॉर एग्जाम करके जो हमारा चैनल है, ये जो है लगातार आपके लिए इनिशिएटिव चला रहा है। कम से कम मिनट ऑफ ड्यूरेशन के वीडियोस आपको दिए जा रहे हैं जिससे आप रिवीजन कर सकते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। अगर आपको कंप्लीट तैयारी करना है, पहली बार किसी वनडे एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं, ये आपका एचसी का पहला ऐसा एग्जाम होगा जो आप हर हाल में क्रैक करना चाहते हैं। अगर आप मेहनत कर सकते हैं, अगले पचास दिवस साठ दिवस अगर आप मेहनत कर सकते हैं तो हमारा ये वाला पेड कोर्स ले सकते हैं। ये अब तक का मोस्ट प्रोडक्टिव कोर्स हो सकता है जो मैंने देखा है और हमारी टीम ने जो इसको डिज़ाइन किया है। और इस पर कोशिश की गई है कि कम से कम नंबर ऑफ पेजेस में, कम से कम नंबर ऑफ स्लाइड्स में, कम से कम नंबर ऑफ मिनट्स में आपको ऐसी चीज़ें दे दी जाएँ जो आप एक बार पढ़ भी सकें, रिवाइज भी कर सकें। ये हमारा कोर्स जो है ये छः अक्टूबर से शुरू हो चुका है। इसमें क्लासेस ग्यारह अक्टूबर से शुरू हो गई हैं, क्लासेस मिलना आपको शुरू हो गई हैं। इसमें कॉमन syllabus की पूरी तैयारी यहाँ पर करा दी जाएगी। H C steno, group C और ग्रुप डी का पूरा syllabus इसमें करा दिया जाएगा। चारों का पैटर्न तो सेम ही है, चार सब्जेक्ट आने हैं उसमें। ग्रुप डी का पेपर थोड़ा सा हल्का होता है, कट ऑफ ज़्यादा जाता है। स्टेनो और ग्रुप सी का पेपर लगभग एक जैसा रहता है level wise. Hindi, English, general studies, mathematics की पूरी तैयारी इसमें आपकी करा दी जाएगी। इसमें study material की पीपीटी, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और एक एक करके आपको study material भी मिलना शुरू हो गया होगा। इसमें UP special, national, international current affair ये एक साथ मिल गया होगा। आपको इसको स्टडी करना है। अब इसमें देखिए क्लासेस जो हैं बहुत limited number of time frame की रखी गई हैं। जैसे इंग्लिश जो है, इंग्लिश मैक्सिमम टू मैक्सिमम हम लोग नौ दस घंटे में कंप्लीट कर देंगे। ऐसे ही हिंदी नौ दस घंटे में कंप्लीट कर दी जाएगी। जीएस का थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। मैथ्स भी इस पर कोशिश की गई सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको बता दी जाएँ, फिर आप लगातार प्रैक्टिस करिए, इस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। फर्जी लाइव क्लास में से फंसे बिना आप इतने नंबर ऑफ घंटे निकाल सकते हैं। पूरा क्रैश कोर्स जो है ड्यूरेशन वाइज देखें तो चालीस पैंतालीस घंटे में आप खत्म कर सकते हैं। एक दो बार रिवाइज भी कर सकते हैं एग्जाम से पहले। और जितना यहाँ पर study material दिया गया है उसको दो से तीन बार अगर रिवाइज कर लेंगे और test series अगर लगा लेंगे, जो हाई यील्ड test series हमने दी है, अगर ये दो चीज़ें कर लेंगे तो आराम से कट ऑफ निकालने की स्थिति में आ सकते हैं। और इसमें ये दो आयामों पर हमने syllabus ख़त्म किया है। हम जितने भी ऐप में कोर्स चलाते हैं दो आयामों पर syllabus खत्म करते हैं। पहला आयाम है कि रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स से आप समझ बनाते हैं, पीडीएफ नोट से फिर रिवाइज करते हैं। एग्जाम जब बिल्कुल नज़दीक होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स का रिवीजन, कॉन्सेप्ट का रिवीजन और क्वेश्चंस का रिवीजन आप test series के माध्यम से कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें अगर आपने कर ली तो अभी भी कट ऑफ निकालने की स्थिति में आ सकते हैं, अपना टाइम बचाते हुए, फर्जी जालों में ना फंसते हुए और अपना टाइम बिना वेस्ट किए जो है प्रोडक्टिव स्टडी कर सकते हैं। ये स्टडी प्रोडक्टिव है, जो भी आप पढ़ेंगे आप एग्जाम में आने लायक होगा और ऐसी सारी चीज़ों से बच जाएंगे जिसका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। बाकी जो मेंबर्स इतना भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके लिए फ्री क्विज वगैरह यहाँ पर चलाएंगे। दो हज़ार अगर कमेंट आ जाते हैं तो फ्री क्विज हम लोग यहाँ पर चलाएंगे। हमारे subsidiary channel study for exam में लगातार इसकी कुछ कुछ टॉपिक्स की हम लोग प्रैक्टिस करा रहे हैं। अब देखिए स्टडी फॉर एग्जाम में फ्री वाले में पेड वाले में जैसे कुछ लोग पूछेंगे क्या अंतर है। स्टडी फॉर एग्जाम में जब जब हमारे एजुकेटर्स को समय मिलता है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की प्रैक्टिस करा रहे हैं, जबकि पेड कोर्स में अगर आप आ जाते हैं तो रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स में पूरे syllabus को कवर किया जाता है, एक एक पॉइंट्स को पूरा क्लास वाइज कवर किया जाता है और उसके पीडीएफ नोट्स भी दिए जाते हैं। तो ये होता है।
एच सी स्टेनो का जो पेपर है और अगर आप ग्रुप सी वाला भी देखेंगे एकदम समतुल्य है उसका लेवल, उस लेवल की पूरी तैयारी हम आपको करा देंगे। तो डी वाला तो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, डी वाला थोड़ा सा हल्का लेवल का होता है, उसमें बहुत छोटे छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरी तैयारी कर सकते हैं। Exam Oriented तैयारी हम लोग कराएंगे। जो क्वेश्चंस दिख रहे हैं, जब ऐसे ही सिमिलर क्वेश्चंस मतलब बदले हुए क्वेश्चंस आपको एक्चुअल एग्जाम में दिखेंगे तो आप एग्जाम में जो है करने लायक हो चुके होंगे क्वेश्चन। ये जो सारी चीज़ें हैं लिस्ट वाइज जो पूछी गई हैं आपको कठिन लग रही होंगी, हमारे पेड कोर्स में इस पर ध्यान दिया जाता है कि मैक्सिमम वो सारी चीज़ें आपको पहले ही करा दी जाएँ जो एग्जाम में पूछी जाने वाली है। और ऐसा हमने पहले भी किया हुआ है। कोई नया इंस्टीट्यूट नहीं, study for civil services, हमारे एक्सपीरियंस का आप फ़ायदा लीजिए और हमारे एक्सपीरियंस से मैक्सिमम लोग जो सिलेक्ट हो चुके हैं पहले भी अनेक वनडे एग्जाम में, जब जब हमने वनडे एग्जाम का पेड ग्रुप चलाया है। ऐप इसीलिए लाया गया study for civil services का, जिससे मोस्ट अफोर्डेबल रेट्स पर आपको exam Oriented चीज़ें दी जाएं और आपको फर्जी लाइव क्लास और फर्जी वाड़े से बचाया जाए। वंस अगेन मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि फर्जी बुक सेलर्स और लाइव क्लास वालों से बचिए। एक ही study material को कई बार पढ़ने की ज़रूरत होती है। एचसी जैसे एग्जाम्स में आपको बार बार एक ही तरीके की लाइव क्लास देखने की ज़रूरत नहीं है। एरर डिटेक्शन के सौ पेजेस नहीं पढ़ने होते हैं। एरर डिटेक्शन खाली उतना ही समझना है, एक दो क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए आने हैं, क्योंकि आपको ओवरऑल syllabus भी कवर करना है। ओवरऑल syllabus को study for civil services की टीम टारगेट करती है और हमारे एजुकेटर्स उतना ही आपको पढ़ाएंगे जितना एग्जाम के लिए ज़रूरी है, उतना ही बताएंगे जितना एग्जाम के लिए ज़रूरी है। जो भी चीज़ें एच सी के एम्बिट से बाहर की हैं वो हम नहीं पढ़ाने वाले हैं इसमें। और हम हमारा फोकस रहता है कि एक पेड कोर्स में एक ही एग्जाम को हम टारगेट करें और वैसा ही आपको भी करना चाहिए। आप एक समय पर मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं, लेकिन जब आप एक पर्टिकुलर एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको सिर्फ उसी syllabus, उसी ट्रेंड और पैटर्न पर स्टिक होना होता है, ठीक है, जिसका आप तुरंत ही अपीयर होने वाले हैं जिस एग्जाम में, ठीक है। तो इस तरीके से study for civil services का मोस्ट प्रोडक्टिव पेड बैच आप कहाँ से ले सकते हैं, जैसे पूछेंगे कुछ लोग। Study for civil services का ये ऐप है प्ले स्टोर में, अभी मतलब एंड्रॉयड प्ले स्टोर में भी है ये, आई ओ एस में नहीं है, आईफोन वालों के लिए, आ, उनके लिए बाद में आएगा। ये ऐप स्टोर पे अवेलेबल है, आप इसको ले सकते हैं। मतलब ये प्ले स्टोर वाले ऐप स्टोर पर एंड्रॉयड मोबाइल पर ये चलता है, आप इसको लेकर के पूरी तैयारी करना शुरू कर सकते हैं।